राजस्थान की राजनीति में रणभेरिया बच चुकी हैं। आज हम विधानसभा क्षेत्र बानसूर हैं। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं बानसूर से वर्तमान में बहुजन समाजवादी पार्टी से तैयारी कर रहे विधानसभा चुनावों को लेकर बात करेंगे मुकेश यादव से। राजनीतिक परिचय के रूप में यदि हम बात करें तो समाजवादी पार्टी से लंबे समय तक जुड़े रहे हैं, प्रदेशाध्यक्ष रहे हैं, लेकिन हाल दिनों में समाजवादी पार्टी से उनका मोह भंग हुआ, बसपा में शामिल हुए। बात करते हैं मुकेश जी से। मुकेश जी, लंबे समय तक समाजवादी के साथ रहे, अचानक बसपा में जाना, क्या कारण रहे?
मैं लंबे समय तक समाजवादी पार्टी में रहा। मेरा तो जन्म ही समाजवादी पार्टी में हुआ है। समाजवादी पार्टी में उन्नीस सौ चौरानवे से ज्वाइन करने के बाद 2018 तक मैं समाजवादी पार्टी में रहा और मैंने समाजवादी पार्टी में पांच विधानसभा के चुनाव लड़े। एक चुनाव मैंने 2013 में निर्दलीय भी चुनाव लड़ा। समाजवादी पार्टी ने मुझे बहुत सम्मान दिया, सदस्य से लेकर के और प्रदेश अध्यक्ष तक पार्टी ने मुझे बनाया, बहुत सम्मान मेरा किया। लेकिन मैं समाजवादी पार्टी से चुनाव नहीं जीत पाया। उसका कारण रहा है कि कुछ लोग कहते थे भाई मुलायम सिंह जी राष्ट्रीय अध्यक्ष मुलायम सिंह जी यादव हैं, उम्मीदवार भी मुकेश यादव है, अन्य लोग मेरे साथ नहीं जुड़ पाए, इस वजह से मैं समाजवादी पार्टी से चुनाव नहीं जीत पाया। बाकी समाजवादी पार्टी मेरा सम्मान काफ़ी था और समाजवादी पार्टी को मैंने इस वजह से छोड़ी कि समाजवादी पार्टी से जीत नहीं पाया। बसपा की बहुजन समाज पार्टी की रीति नीतियों में मेरा विश्वास था, बहन जी की रीति नीतियों में मेरा विश्वास था, काशीराम जी की रीति नीतियों में मेरा विश्वास था। मैंने मेरा भविष्य बसपा में चुना कि मेरा भविष्य अन्य पार्टियों के बजाय बसपा में तय है। बसपा के द्वारा मैं चुनाव जीत सकता हूँ, राजस्थान की विधानसभा में जा सकता हूँ। बिना चुनाव जीते मैं क्षेत्र का, अपने लोगों का, अपने विधानसभा क्षेत्र के आम मतदाताओं का कोई भला नहीं कर सकता। इसलिए मैंने समाजवादी पार्टी छोड़ करके बसपा में जाने का निर्णय किया।
क्योंकि बसपा का अगर राजनीतिक इतिहास देखें तो मुकेश जी, पहली बार राजस्थान विधानसभा में बसपा के जो दो कैंडिडेट जीत के गए उनमें बानसूर से स्वर्गीय जगत सिंह दायमा पहली बार पहुंचे थे, दूसरे कैंडिडेट नगर भरतपुर से गए थे। तो बसपा की राजनीतिक जमीन अलवर, भरतपुर, दौसा में बात करें तो काफी मजबूत दिखाई देती। क्या यही कारण रहे कि आप कास्ट फैक्टर को प्लस करने के लिए बसपा में चले गए, या इसके अलावा भी और कुछ आपको लगता है बसपा में आपको बेनिफिट होने वाला है?
मैं बसपा में कास्ट फैक्टर को करने के लिए नहीं गया हूं। बसपा की रीति नीतियों में मेरा विश्वास है। माननीय जगत सिंह जी दायमा मंत्री थे, वो बहुजन समाज पार्टी काशीराम जी के आशीर्वाद से वो चुनाव जीते थे। बहुजन का मतलब है छत्तीस बरादरी को साथ लेकर चलने वाला। बसपा एक कास्ट की पार्टी नहीं है, बसपा छत्तीस बरादरी की पार्टी है। इसमें अमीर, गरीब, मजदूर, दलित, व्यापारी सब लोग शामिल है। इस वजह से बसपा में गया कि बसपा सबको साथ लेकर के चलती है, बसपा में सबका सम्मान है, सभी कार्यकर्ताओं का सम्मान है, इस वजह से बसपा में गया मैं।
अगर आपके राजनीतिक इतिहास की बात करें तो एक लंबा अनुभव हो चुका है, लगभग तकरीबन सात चुनाव आप लड़ चुके हैं, छह चुनाव अब तक लड़ चुके हैं, पांच समाजवादी पार्टी से लड़ चुके हैं, एक चुनाव आपने निर्दलीय लड़ा और ये सातवां चुनाव है। लंबा संघर्ष रहा, क्या लग रहा है इस बार?
इस वक्त हालात बानसूर में ये हैं कि रोजाना गुंडागर्दी बानसूर में हो रही है, रोजाना गोलियां चल रही हैं, रोजाना आम आदमी इतना भयभीत है बानसूर का कि बानसूर में होगा क्या। जो वर्तमान मंत्री है बानसूर में कैबिनेट मंत्री, ये बानसूर के प्रशासन को सख्ती से वो भी नहीं कर पा रही कंट्रोल कि गुंडागर्दी रोक सके, आम आदमी जो भय व्याप्त है गुंडों के प्रति वो रोक सके, ये कहीं विश्वास गायब हो गया। इस वजह से पूरे बानसूर में मेरा भी 35 साल का अनुभव हो गया पब्लिक में रहते हुए। पब्लिक का मन है कि भाई अब की बार मुकेश को देखे, कई साल हो गए, हमारा लोकल व्यक्ति है, 24 घंटा हमारे बीच में रहता है, मैं सुख दुख में इनके साथ भी रहता हूँ, जाता भी हूँ। तो अब की बार पब्लिक का मन है कि बसपा राष्ट्रीय पार्टी है, सबकी पार्टी है, तो अब की बार पब्लिक का मन है कि मुझे भी विश्वास है कि पब्लिक मेरा साथ देगी और मुझे अब की बार चुनाव जिताएगी।
क्योंकि बसपा के अगर राजस्थान के अंतिम विधानसभा चुनावों की बात करें तो काफ़ी सीटें एक आई बसपा की, उसमें बहुत सारे समीकरण रहे, बहुत सारे राजनीतिक पंडितों ने बताया कि 2 अप्रैल को एक वाकया घटा भारतीय जनता पार्टी की सरकार में, दलितों के जो एक आंदोलन चला था उसमें लाठीचार्ज हुए कई जगह, वो फैक्टर काम किया और उससे बसपा के बहुत से कैंडिडेट जीत गए। अलवर से संदीप यादव जीते, दीपचंद खैरिया जीते। तो आपको क्या लगता है वो एक फैक्टर था या इस बार भी बसपा के उतने कैंडिडेट या उससे ज्यादा कैंडिडेट राजस्थान में जीत के आ सकते हैं?
अब की बार बसपा के करीबन 25-30 उम्मीदवार तो जबरदस्त उम्मीदवार जो जीत कराएंगे। बहुजन समाज पार्टी 200 विधानसभा सीटों पर चुनाव लड़ रही है और 60 सीटों पर मजबूती से चुनाव लड़ रही है ताकि उम्मीदवार जीते। अब की बार जो भी राजस्थान में सरकार बनेगी, मुझे विश्वास है बिना बसपा के सहयोग से सरकार नहीं बनेगी। पिछली बार जो लोगों की जाते बात करते हैं कि जो, जो भी उम्मीदवार जीते एमएलए बने, वो टूट करके बसपा को छोड़ करके कांग्रेस में चले गए। वो कैडराइज लोग नहीं थे, वो संगठनात्मक लोग नहीं थे, वो किसी चाहे बीजेपी से आए हुए लोग थे या कांग्रेस से आए हुए लोग थे या कहीं ना कहीं सत्ता के लोभी लोग थे। वो टिकट लेकर के गलती से बसपा ने उनको टिकट दे दिया और वो जीत करके चले गए। इस वजह से वो चले, जो पार्टी छोड़ करके चले गए। आज मैं हूँ, मैंने समाजवादी पार्टी छोड़ी है, कैडराइज व्यक्ति हूँ। समाजवादी पार्टी में जब मैंने 25 साल टाइम बिताया है तो मैं बसपा को छोड़ करके नहीं जाऊंगा, मुझे पार्टी बनानी है। जनता ने मेरा विश्वास किया, मुझे जिताया, तो मुझे बसपा की सरकार बनाने में तक मदद करूंगा ताकि बसपा की सरकार बने और किसान, मजदूर, व्यापारी, छात्रों को लाभ मिले। इस तक हम पहुंचाएंगे, पार्टी को छोड़ करके नहीं जाएंगे।
देखिए, बसपा के लिए राजनीतिक गलियारों में एक चर्चा और आम रहती है कि बसपा की टिकट पे दाम लगाए जाते हैं, जैसे पैसे का एक टैग लगाया जाता है कि भाई जितने ज्यादा पैसे जो प्रत्याशी दे पाता है उसको वो टिकट दे देते। मिथ्या है, सत्य है, कहां तक इसमें सच्चाई है?
ये सब झूठ बोलते हैं। बसपा पार्टी टिकट देते टाइम किसी से कोई पैसा नहीं लेती है, न किसी से कोई तंग करती है। ये जो लोग झूठ बोलते हैं, बसपा को बदनाम करने के लोग, ये कोई बीजेपी माइंड के लोग कह सकते हैं, कांग्रेस माइंड के लोग कह सकते हैं कि बसपा पैसे दे करके टिकट देती है। ऐसा नहीं है, बसपा किसी से टिकट में कोई किसी तरह का कोई पैसा नहीं मांगती है।
आप अगर बसपा से अपना दावा इतना मजबूत मान रहे हैं तो बसपा ने तो एक टिकट की सूची जारी कर दी, मुकेश यादव का नाम नहीं आया अभी, क्यों संशय, कैसा, क्या और भी कोई उम्मीदवार तलाश रही है?
बसपा ने पांच छह उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी। मेरा नाम इस वजह से मुझे उन्होंने कहा था कि आपका पहली लिस्ट में नाम कर दें। मैंने उनसे कहा था कि अभी नाम तय मत करो, धीरे धीरे कर देना। अब जो बसपा की लिस्ट आएगी, सूची आएगी, उसमें मेरा नाम आएगा। मैंने खुद ने मना किया था कि अभी मत करो, क्योंकि चुनाव धीरे धीरे हैं, लोगों में एकदम वो मचेगा, कहीं कार्यालय खोलना है, कहीं कार्यकर्ताओं को कुछ करना है, इस वजह से। लेकिन बसपा ने मुझे पहले भी कहा था, पहली लिस्ट में मेरा नाम तय करने के लिए कहा था। अब जो लिस्ट आएगी उसमें मेरा नाम तय हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
मुकेश जी, जैसा सोर्स बताते हैं, स्रोत बताते हैं, भारतीय जनता पार्टी से पूर्व मंत्री रोहिताश्व शर्मा भी बसपा पे रीच करने का प्रयास कर रहे हैं। नाम सुभाष यादव जो कांग्रेस से टिकट की दावेदारी कर रहे हैं, उनका नाम भी कई बार बसपा से उम्मीदवारों के लिए आता है। इन सब बातों में है कोई सच्चाई?
इनमें कोई सच्चाई नहीं है। ये राजनीति से कुछ तो भटके हुए लोग हैं, कुछ नौ सुखी सुखी लोग हैं। अगर इनको पता नहीं है अगर राजनीति हमें क्या करना है। कुछ आप बानसूर में कुछ नेताओं तभी राजनीति में एल के जी की क्लास है। मैं तो तीस साल से धक्के खा रहा हूँ, छह चुनाव मैंने लड़े हैं, आम व्यक्ति को मैंने देखा है, आम व्यक्ति को मैंने सुना है, आम व्यक्ति के घर घर में गया हूँ। जो ये लोग छोटी छोटी बातें करते हैं, बसपा का टिकट मैं लेके आ जाऊंगा, मैं कांग्रेस का टिकट लेकर के आ जाऊंगा, मैं भाजपा का टिकट लेकर के आ जाऊंगा, ये ऐसा नहीं है। टिकट मांग सकते हैं, टिकट को मांगने का सबको अधिकार है, लेकिन पार्टी किस व्यक्ति पर विश्वास करेगी, किसको टिकट देगी, मान्य वो होगा।
इतना लंबा समय रहा, आप बार बार कह रहे हैं तीस साल का मुझे अनुभव रहा, पैंतीस साल का मुझे अनुभव रहा, आपको नहीं लगा कि अगर कहीं मूल पार्टी कांग्रेस या भाजपा से आप किस्मत आजमा रहे होते तो विधायक हो जाते अब तक?
ये दोनों पार्टियों में यदि मैं होता तो पहले पहले एमएलए बन जाता, विधायक मंत्री बन जाता। लेकिन मैं ये भी नहीं कहूँगा कि भाई मैं चुनाव हारता रहा, मेरी किस्मत में ऐसा ही लिखा थे, दोष किसी का नहीं है। मान लीजिए मुझे पहले चुनाव नहीं जीतना भगवान ने लिखा था, मेरी किस्मत में नहीं था, मैं मेहनत भी कर रहा हूँ, कहीं मेरे कर्म में कमी रही हो, कहीं मेरी मेहनत में कमी रही हो, वो आज पूरी जनता मान रही हो या मुझे पर जनता विश्वास नहीं कर रही हो। अब मेरी उम्र हो गई इक्यावन बावन साल, तो अब जनता मेरा विश्वास करेगी, अब जीत जाऊंगा, ऐसी कोई बात नहीं। राजनीति में जो व्यक्ति तत्काल लाभ लेना चाहेगा वो राजनीति में उसको नहीं आना चाहिए। राजनीति में तो लंबा गेम है, मिल जाए पता नहीं कब मिल जाए, पब्लिक है, और नहीं मिले तो पूरी जिंदगी में नहीं मिले। तो ये कहना चाहूँगा कि मैं हारा जीता, लेकिन मुझे इस बात का मलाल नहीं है, पब्लिक मुझे आपकी बार जिता देगी।
बसपा के अगर केंद्रीय नेतृत्व की बात करें, राजस्थान नेतृत्व की बात करें, तो क्या स्थिति लग रही है आपको?
बसपा का केंद्र नेतृत्व बहन जी का नेतृत्व है, बहुत मजबूत नेतृत्व है। मैं तो ये कहना चाहूँगा, ये देश में पक्ष और विपक्ष है, ये बहन जी को प्रधानमंत्री का उम्मीदवार घोषित करे। ये विपक्ष आज इंडिया के नाम से इन लोगों ने बनाया है, यदि वास्तव में ये बीजेपी को रोकना चाहते हैं तो बहन जी को प्रधानमंत्री का नाम घोषित करे, ये बीजेपी तो अपने आप ही रुक जाएगी। बसपा के वोट की इतनी भयंकर पूरे देश में ताकत है कि कोई ताकत नहीं। आज इंडिया घोषित कर दे बहन जी को, बहन मायावती को देश का प्रधानमंत्री घोषित कर, करते हैं इंडिया की तरफ से, आप उबाल देख लेना पब्लिक में, भयंकर जोश आएगा। पूरा उत्तर प्रदेश और पूरे देश में उबाल के साथ ये बीजेपी रुक जाएगी और बसपा की सरकार बनेगी, बहन जी देश के प्रधानमंत्री बन जाएगी। बसपा का भविष्य बहुत अच्छा है, केंद्र नेतृत्व बहुत अच्छा है, राजस्थान का नेतृत्व है, भगवान सिंह बाबा के नेतृत्व में पूरे राजस्थान के लोग कार्यकर्ता हम सब काम कर रहे हैं, अच्छे हैं, अच्छी मेहनत कर रहे हैं। अभी हमने परिवर्तन यात्रा निकाली थी, सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय यात्रा हमने निकाली थी, जोधपुर से, उदयपुर से और धौलपुर से यात्रा चली थी और जयपुर में उनतीस तारीख को खत्म हुई थी, सोलह अगस्त से चली और उनतीस अगस्त को खत्म हुई। बहुत जबरदस्त मीटिंग हुई, कई हजारों की तादाद में कार्यकर्ता साथ थे, अच्छा स्वागत हुआ है, उससे कार्यकर्ता भी बने हैं और पब्लिक में मैसेज भी गया है कि बसपा बहुत मजबूत पार्टी है और अब की बार राजस्थान में परिणाम देने वाली पार्टी है। अभी की भी सरकार थी, छह विधायक थे, बसपा से जीते, लेकिन वो गहलोत जी की सरकार में चले गए या टूट कर चले गए, लेकिन बसपा के द्वारा ही तो राजस्थान की सरकार चली, बिना बसपा के तो नहीं चल सकी। आने वाले टाइम में भी बसपा की सरकार होगी। राजस्थान का नेतृत्व बहुत अच्छा है।
आपका एक लंबा अनुभव राजनीति में रहा, बानसूर से लंबे समय तक राजनीति करते हैं, जातिवाद का फैक्टर कहीं लगता है काम करता है राजनीति में?
कोई जातिवाद का फैक्टर नहीं, जो व्यक्ति काम करेगा तो उसके लिए क्या जातिवाद है, और जो व्यक्ति काम नहीं करेगा वो जाति के पीछे राजनीति करेगा, वो व्यक्ति कामयाब नहीं हो सकता। आज मैं बात करूं यादव समाज की, कोई व्यक्ति कहीं न कहीं किसी न किसी समाज में पैदा तो होगा ही, राजनीति भी करेगा, लेकिन मेरे लिए कोई जातिवाद नहीं है। छत्तीस बरादरी मुझे चाहती है, मेरा समाज भी मुझे चाहता है, मेरे समाज ने मुझे पहले वोट भी काफी दिया है और, और भी लोग देते हैं। बानसूर की छत्तीस बरादरी है, वो मुझे मन से चाहती है, आज मेरे साथ है और भगवान ने चाहा तो दो हज़ार तेईस में छत्तीस बरादरी मुझे मत देगी, इस बसपा के हाथी को वोट देगी, ताकि हम चुनाव जीते, राजस्थान की सबसे बड़ी पंचायत में जाएं और सबका भला करें।
क्योंकि दोनों मूल पार्टियों से यादव समाज के प्रत्याशी भी प्रमुखता से टिकट की डिमांड कर रहे हैं। मेरा सवाल इसलिए आपसे आया कि कहीं समाज आपको उस समय वोट देने में पीछे तो नहीं रख देगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी से महेंद्र यादव पिछली बार प्रत्याशी रहे हैं, कांग्रेस से इस बार प्रधान सुभाष यादव भी दावा कर रहे हैं, तो मुकेश यादव का जो मूल आधार है, क्योंकि राजनीति में जाति का आधार होना बहुत ही आवश्यक होता है, क्या लगता है आपको उस जगह आप अपने आप को कहां देखेंगे?
आज जाति की मैं बात करूं तो भारतीय जनता पार्टी से महेंद्र यादव टिकट मांग रहा है। पिछली बार जब वो टिकट लेकर के आए तो हमारे समाज ने, यादव समाज ने पिचानवे परसेंट वोट महेंद्र यादव को दिया है, मुझे नहीं वोट मिला। लेकिन मुझे इस बात का दुख भी नहीं है कि मुझे समाज का वोट नहीं मिला। वो इस वजह से नहीं मिला कि बड़ी पार्टी से, सत्ता में जो पार्टी थी उसका टिकट जब समाज को मिला है तो समाज के लोग ये चाह रहे थे, समाज भी चाह रहा था कहीं हमारा नुमाइंदा जीत करके चला जाए, उन्होंने वोट दिया। लेकिन बीजेपी में ये रहा कि बीजेपी का यादव समाज तो महेंद्र यादव को वोट दे दिया, लेकिन जो बीजेपी के मूल वोट थे, जो बीजेपी के कट्टर समर्थक हैं, उन्होंने बीजेपी को वोट नहीं दिया। जब बीजेपी का मूल वोट यादव को नहीं मिल रहा है तो फिर जीतेगा कैसे? अब वो तीसरे नंबर पर चला गया, शायद अब की बार टिकट मिलने वाला ही नहीं है, टिकट मिलने वाला नहीं है। अब की बार, पिछली बार मेरे पास समाजवादी पार्टी थी, समाजवादी पार्टी क्षेत्रीय पार्टी थी। अब मैं चुनाव लड़ रहा हूं बसपा से, अब बसपा भी राष्ट्रीय पार्टी है, बसपा का कैडराइज वोट भी है। आज बसपा का कैडराइज वोट यहाँ पचपन साठ हजार के करीबन है। तो अब वो दिक्कत नहीं है मुझे कि मेरा समाज वोट नहीं देगा, छत्तीस बरादरी वोट नहीं देगी। मैं भी चुनाव राष्ट्रीय पार्टी से लड़ रहा हूं। जब राष्ट्रीय पार्टी से चुनाव लड़ रहा हूं तो फिर कोई दिक्कत नहीं, पार्टियां तो सब एक ही हैं, राष्ट्रीय पार्टी है, उसका वोट है। मुझे कैडराइज वोट बसपा का मुझे मिल जाएगा, लेकिन महेंद्र यादव को बीजेपी का वोट नहीं मिला, कैडराइज वोट था, इस वजह से हार गया। अब मेरी हार नहीं है, समाज मुझे वोट देगा। मैं तो यहाँ रह भी रहा हूँ, चौबीस घंटे परिवार के बीच में रहता हूँ, सुख दुख में चौबीस घंटे साथ रहता हूँ। तो अब की बार बसपा में समाज वोट देगा, छत्तीस बरादरी वोट देगी।
आपके साथ लंबी लड़ाई लड़ चुके हैं पूर्व मंत्री रोहिताश्व शर्मा। आजकल खुले मंचों से बड़ी प्रशंसा करते हैं, मुकेश भाई आगे बढ़ो, मुकेश भाई इनडायरेक्टली पीठ थपथपा रहे हैं आपकी, सहयोग करेंगे।
उनका क्या है, उनका मत है भाई, वो पिचहत्तर साल के करीबन हो गए, उन्होंने तीन चुनाव जीते भी मैं बानसूर से। उनका मत है क्या करें क्या नहीं करें, वो बीजेपी से टिकट मांग रहे हैं। माननीय वसुंधरा जी आ गई तो रोहितास जी को टिकट मिलेगा, मान लिया वसुंधरा जी को राजस्थान पार्टी ने आगे नहीं किया तो अब उनका मत है, मन है किस हिसाब से लड़े, निर्दलीय लड़े ना लड़े, अब उनके बारे में क्या कहूँ। वो मेरे लिए कहते हैं मुकेश भाई आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। तो व्यक्ति राजनीति में एक दूसरे के मनोबल के लिए कह देता है भाई हम भी आपके साथ हैं। कोई राजनीति में ना तो कोई प्रेमी है और ना ही कोई दुश्मन है। पता नहीं कब राजनीति में किसकी मजबूरी क्या हो जाए और किसकी मदद कर जाए। यदि वो भी यदि बसपा की मदद कर दे, मेरी मदद कर दे, तो हमें क्या एतराज है, कर दो। जो कोई व्यक्ति मान लो कहीं ना कोई एक दूसरे मान लो उसको टिकट नहीं मिल रहा है, बीजेपी टिकट नहीं दे रही है, और जिस पार्टी से कोई व्यक्ति टिकट मांग रहा है और उसको टिकट नहीं दे रही है, अब वो लड़े या ना लड़े, किसी की मदद करे ना करे, उस उनके मन की बात है, उसके बारे में तो कुछ कहना ही नहीं चाहता, कह भी नहीं सकता।
कैबिनेट मंत्री और समर्थक दावा करते हैं कि 70 सालों की तुलना में अभूतपूर्व विकास कार्य बानसूर में हुए। कितना सच्चा है दावा उनका?
सत्तर साल की तुलना में बानसूर में कोई विकास नहीं है, वही सेम है। सड़क, बिजली, पानी ये बने, कहीं कहीं बन गए, कहीं नहीं बने, कोई जातिवाद का शिकार हो गया, कहीं अपने लोगों में काम कर दिया। मैं तो ये मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा कि कहीं इस मंत्री ने कोई विशेष काम करवाए होंगे। काम क्या करवाए, काम भी कर, हुए हैं ज़्यादातर तो जगत सिंह दायमा ने करवाए थे। मंडी बनाई है, बिजली बोर्ड का एक बत्तीस का पावर हाउस बनवाया है, एसडीएम कोर्ट बनवाई थी, रेस्ट हाउस बनवाया, हॉस्पिटल रेफरल हॉस्पिटल किया है। तब उस वक्त तो कोई काम हुआ था, अब तो ऐसा नहीं लग रहा कि इस सरकार में ये मंत्री कुछ गिना देगी, काम करवा देगी। मुख्य काम इनका होना था औद्योगिक क्षेत्र बनाना चाहिए था, बेरोजगारों को रोजगार मिल सके, यहाँ रोजगार के धंधे बढ़ सके, लेकिन ऐसा नहीं कर पाए, ऐसा कोई काम नहीं दिख रहा है।
नहीं, मंत्री दावा करे रीको लेके आई है बानसूर में,
लेकिन आप देख रहे हो रीको कहाँ बन गए भाई, ये कोई झूठी थोड़ी बात है, झूठ कोई कह के चला जाए मैंने ये कर दिया, लेकिन है कहाँ, दिखाओ सही। कहीं रीको के झूठे बोर्ड खोरी और नीमूचाना चतरपुरा में लग गए, लेकिन ऐसा नहीं, कहीं भी रीको नहीं बना पाई, ये फेल साबित हो चुकी है।
आपका लंबा समय संघर्ष में रहा है, राजनीतिक रूप से 30 साल तक आप घूमे हैं, लोगों में रहे हैं। क्या लगता है लोगों के बीच में क्या समस्याएं आज भी विद्यमान हैं और उनको कैसे दूर किया जा सकता है?
लोगों के बीच में आज भी इतनी समस्या है कि इतनी गुंडागिर्दी फैली हुई है बानसूर में, भयंकर गुंडागिर्दी है, भयंकर विभागों की तरफ से भ्रष्टाचार है। चाहे आप कहीं थाने में जाएं, चाहे तहसील में जाएं, चाहे कोई एसडीएम कोर्ट में जाए, चाहे कोई बिजली बोर्ड में जाए, चाहे कोई जल, जलदाय विभाग में जाए, पीडब्ल्यूडी विभाग में जाए, हर जगह भ्रष्टाचार है। बिना पैसे के कहीं कोई काम नहीं हो रहा है, कहीं भी कोई जाए। और विशेषकर कर्मचारी मंत्री ने अपने हिसाब से लगा दिए, उनकी धौंस है भाई हमें तो मिनिस्टर के आदमी है, वो आम आदमी का काम करना नहीं चाहते। कल परसों कोई पंचायत समिति कोई राशन कार्ड का नाम जुड़वाने चला गया और उसको बीडीओ ने धमका के भेज दिया, यहाँ से निकल जाओ। अब बीडीओ कैसे व्यक्ति को धमका सकता है? बीडीओ जनता का नौकर है और व्यक्ति को धक्के दे करके बाहर निकाल रहे हैं। उसने मुझे फोन किया, मुकेश ये दिक्कतें आ रही है। मैंने बीडीओ से कहा, बीडीओ साहब इनको क्यों धमका रहे हो, काम करो, नाम जोड़ो। तब उन्हें जोड़ा। ऐसी हालात है, जनता अपमानित हो रही है, विकास तो दूर, जनता सुरक्षित ही नहीं है। जब हम सुरक्षित रहेंगे, जिएंगे, तभी तो कोई विकास की बात करेगा, लेकिन जनता तो असुरक्षित है। गुंडागिर्दी हो रही है, कहीं मर्डर हो रहे हैं, कहीं बेटे का कंकाल पड़ा है, कहीं भूपछड़े की महिला को ले जाकर के भर्तरी मार दिया, कहीं कोई दिल्ली से लाश ला करके बानसूर में दबाया जा रहा है, कहीं कोई गोलियां चल रही हैं, कहीं कोई व्यापारी से फिरौती मांग रहा है, कहीं कोई लोहिती में गोलियां चल रही है, कहीं मोरोड़ी में गोलियां चल रही हैं, कहीं बालावास में चल रही हैं। हालात ये बुरे हालात। बानसूर, बानसूर तो डरी हुई जनता विकास तो भूल गई, प्राण बचाने की नौबत में हमारी सुरक्षा कौन करे।
अंतिम सवाल मैं आपसे लेना चाहूंगा, इतने लंबे संघर्ष के बाद छह चुनाव हार चुके हैं, एनालाइज तो किया होगा, मंथन किया होगा, कारण क्या रहते हैं और अब की बार उन पे कितना सुधार हो रहा है?
कारण ये था, कभी कोई पार्टी का उम्मीदवार आ गया, मैंने दो अट्ठानवे में चुनाव लड़ा तो राम सिंह जी और महिपाल जी चुनाव लड़ रहे थे, वो मुझसे बहुत सीनियर थे। 2002 में चुनाव लड़ा, उपचुनाव लड़ा तो सरकार चुनाव लड़ रही थी, मुझे अच्छा वोट मिला। 2003 में चुनाव लड़ा तो महिपाल जी को कांग्रेस ने टिकट दे दिया।
2008 में चुनाव लड़ा तो सीमांकन लग गया, क्षेत्र नया हो गया। 2013 में चुनाव लड़ा तो बीएसपी ने ओम प्रकाश जी को चुनाव, मोगर को चुनाव लड़ा दिया, टिकट दे दिया। 2018 में चुनाव लड़ा तो महेंद्र यादव को टिकट दे दिया। अब मेरे सामने मुझे तो फिर रहने ही नहीं दिया। अब की बार मेरे पास टिकट, जब मैंने मजबूर होकर के मैंने पार्टी छोड़ी, मैंने बसपा का टिकट लिया। अब मुझे चिंता नहीं, क्योंकि बसपा का कैडराइज वोट है, बसपा का व्यक्तिगत वोट है, और कुछ मेरा प्रेम का वोट है, व्यक्तिगत वोट है, समाज का वोट है, आप जैसे सब मिलने वालों का छत्तीस बरादरी का वोट है। अब मुझे लग रहा है कि अब की बार मैं चुनाव जीतूंगा और पब्लिक की सुरक्षा भी करूंगा, नौजवानों के लिए रोजगार की व्यवस्था भी करूंगा, इस कस्बे में जो गुंडागिर्दी हो रही है उसको भी रोकूंगा। तो पब्लिक का मेरे ऊपर विश्वास है, इस वजह से अब की बार मैं चुनाव जीतूंगा। पक्का मन है और पब्लिक का मन है।